हमारा college C R law college वो जीजेयू यूनिवर्सिटी से Hisar से एफिलेटेड है और हमारे यहाँ पे तीन कोर्सेज हैं B L L B L L B और एल एल एम कोर्स है और इन सब की जो दाखिला प्रक्रिया है वो ऑनलाइन शुरू है जिसकी लास्ट डेट दस सितंबर है।
जी। हम्म। करियर की बात आपने की, काफ़ी जो है करियर की संभावनाएं हैं। यदि कोई बच्चा लॉ करने के बाद गवर्नमेंट सेक्टर में जाना चाहता है तो वो किस प्रकार के रास्ते हैं, वो थोड़ा हमारे तमाम दर्शकों को बताएं।
आप देखेंगे कि जैसे हरियाणा में बहुत सारे जुडिशरी के स्कोप बहुत हैं, अभी दो सौ छप्पन के करीब हमारी वैकेंसीज निकली हुई हैं, तो बच्चों के लिए तमाम अवसर हैं।
जी।
बस कोशिश बच्चे को करनी है अपने सपने को साकार करने के लिए और उसके लिए एक दृढ़ निश्चय, संकल्प होना चाहिए। पहले बहुत अच्छा अवसर था, जितने भी हमारे एम्प्लॉय सेक्टर थे, इवन आप प्राइवेट सेक्टर में अगर आप जॉब कर रहे हैं या आपका खुद का बिजनेस है तो भी आप इवनिंग जो क्लासेस अवेल कर सकते थे और हमारे पास सीटें फुल रहती थी।
जी। हाँ। हम्म। जी।
लेकिन अब आप देखें 2017 के बाद से throughout India LLB evening classes बंद हो चुकी हैं।
हम्म। नमस्कार, मैं विवेक कुमार, आप देख रहे हैं the nation times. The nation times की टीम इस वक्त Chhaju Ram Law College में मौजूद है और यहाँ की जो प्रिंसिपल हैं डॉक्टर पूनम हमारे साथ हैं, इनसे हम बातचीत करेंगे। डॉक्टर पूनम चहल जी से ये जानेंगे कि आखिर जो आजकल एडमिशन की जो प्रक्रिया चल रही है, सबसे पहले उसी पे जानना चाहेंगे कि लास्ट डेट क्या है और किस प्रकार से तमाम जो विद्यार्थी हैं वो यहाँ फॉर्म फिल कर रहे हैं। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद विवेक जी।
सबसे पहले मैं आपसे यही जानना चाहूँगा कि अभी जो फॉर्म भरे जा रहे हैं, क्या प्रक्रिया है, कैसे, किस प्रोसेस के थ्रू भर रहे हैं बच्चे और इसकी लास्ट डेट क्या रहेगी?
हमारा college C R law college वो जीजेयू यूनिवर्सिटी से Hisar से एफिलेटेड है और हमारे यहाँ पे तीन कोर्सेज हैं, B L L B, L L B और एल एल एम कोर्स है और इन सब की जो दाखिला प्रक्रिया है वो ऑनलाइन शुरू है जिसकी लास्ट डेट दस सितंबर है।
जी। हम्म।
और ऑनलाइन के लिए कॉलेज की website W W W dot C R law college dot com, इस पे आप विज़िट करें, वहीं पर आपको ऑनलाइन फॉर्म का लिंक मिलेगा जिसमें आप सारे के सारा अपना जो डिटेल्स हैं, पर्सनल डिटेल्स हैं, एज वेल एज आपके document, and after that you will get a registration number और उसके बाद आप जो है पेमेंट का क्राइटेरिया आएगा, उसमें पेमेंट पे आपको क्लिक करना है और आपका फॉर्म भरा जाएगा और हमारे यहाँ पोर्टल पर आ जाएगा।
hmm. जी। हम्म।
और अगर किसी बच्चे को कोई दिक्कत होती है फॉर्म भरने के दौरान तो वो बच्चा कॉलेज में अपना एक एप्लीकेशन दे सकता है, तो यहाँ पे उसका ऑनलाइन वेरीफाई भी हो जाएगा कि उसका फॉर्म हमारे तक पहुँचा है या पेमेंट के दौरान कोई उसके साथ दिक्कत ना हो गई हो, तो उसको हम कोशिश करते हैं कि 48 घंटे के अंदर उसको हम रिजॉल्व कर देते हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल। तो डॉक्टर साहब, आपके इस कॉलेज के प्रति काफ़ी रुझान नज़र आता है तमाम विद्यार्थियों में। क्या प्रोसेस रहता है, किस प्रकार से जो Law के क्षेत्र में बच्चे जाना चाहते हैं, कानून की पढ़ाई करना चाहते हैं, क्या मतलब किस तरीके से आप लोग यहाँ जो है पढ़ाते हैं बच्चों को, ताकि तमाम जो देखा जाता है कि जो रुझान है वो आपके महाविद्यालय की तरफ ज़्यादा रहे?
हम्म, ये बात आपने बिल्कुल सही कही और इसके लिए मैं अपने समस्त जो टीचिंग स्टाफ है, नॉन टीचिंग स्टाफ है और हमारी मैनेजमेंट है, उसका बड़े तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, क्योंकि उनके सहयोग के बिना ये सब पॉसिबल नहीं होगा।
जी। हाँ।
दूसरी बात, आजकल आप देखेंगे कि ये ट्रेडिशनल कोर्स करके बच्चा बेरोजगारी की स्थिति पर बहुत ज़्यादा मतलब पहुँच रहा है, उसे रोजगार नहीं मिल रहा।
जी। हाँ।
लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे प्लस टू के बाद अगर हम बी एल एल बी के कोर्स को ज्वाइन करते हैं तो आपके पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं जिसे बच्चा चाहे तो अवेल कर सकता है।
हाँ।
जैसे सरकारी वकील, प्राइवेट आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, जुडिशरी में बहुत सारे ऑप्शंस हैं और इसके साथ साथ मल्टीनेशनल्स जो कंपनीज़ हैं उनमें भी बच्चों का आजकल बहुत रुझान है।
जी।
तो काफ़ी अच्छा है अगर बच्चा प्लस टू के बाद अगर B L L B course को ज्वाइन करता है। इवन बच्चे पीजी के, यूजी और पीजी के बाद भी एलएलबी कर रहे हैं।
हम्म।
क्यों? क्योंकि अगर आप देखें आईएएस और एचसीएस के अंदर भी एक Law का सब्जेक्ट है जिसमें बच्चा पूरी तरीके से यहाँ पे हमारे से कोर्स स्टडी लेता है और उसके बाद बड़ा इजीली वो अपने पेपर को जो है क्लियर कर सकता है।
हम्म। बिल्कुल। ग्रेजुएशन के बाद या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद यदि कोई Law करता है तो क्या कुछ वर्षों में उसको छूट मिलती है, ऐसा कुछ? कितने वर्ष का कोर्स रहता है उसके बाद भी अगर?
अगर आप यूजी या पीजी के बाद करते हैं तो ये कोर्स तीन साल का है। अगर आप प्लस टू के बाद करते हैं तो पाँच साल का है।
हाँ। जी।
प्लस टू के बाद अगर हम करते हैं तो हमारा एक साल की हमें बचत हो जाती है, क्योंकि आपकी बीए भी साथ के साथ होगी और आपकी प्रोफेशनल आपको डिग्री भी मिल जाएगी जो एलएलबी की है।
हम्म।
इसीलिए इसका नाम है B L L B integrated course.
जी। हम्म। करियर की बात आपने की, काफ़ी जो है करियर की संभावनाएं हैं। यदि कोई बच्चा Law करने के बाद गवर्नमेंट सेक्टर में जाना चाहता है तो वो किस प्रकार के रास्ते हैं, वो थोड़ा हमारे तमाम दर्शकों को बताएं।
आप देखेंगे कि जैसे हरियाणा में बहुत सारे जुडिशरी के स्कोप बहुत हैं, अभी दो सौ छप्पन के करीब हमारी वैकेंसीज निकली हुई हैं, तो बच्चों के लिए तमाम अवसर हैं।
जी।
बस कोशिश बच्चे को करनी है अपने सपने को साकार करने के लिए, और उसके लिए एक दृढ़ निश्चय संकल्प होना चाहिए कि मुझे अगर मैं Law के फील्ड में एंट्री कर रहा हूँ तो मुझे सक्सेसफुल होना है, चाहे एज ए आप लॉयर की दृष्टि से देखें या आप एक जुडिशियल ऑफिसर के तौर पे देखें।
जी।
तो बच्चों के लिए बहुत तमाम अवसर हैं। इवन आप देखें हरियाणा के साथ साथ आप राजस्थान, यूपी, हिमाचल प्रदेश, जहाँ पे हिंदी ही कंपलसरी सब्जेक्ट है।
हम्म। हम्म, हम्म।
पंजाब में आप देखेंगे, चलो आपको पंजाबी का पेपर पास करना पड़ेगा, इसलिए वहाँ पर स्कोप थोड़ा कम है, लेकिन अदर जितने भी हमारे जो स्टेट्स हैं, इवन दिल्ली है, उसमें भी आप जो है कवर अप कर सकते हैं बच्चे।
हम्म। जी। अ, मैम अ, पहले जो है आपके महाविद्यालय में इवनिंग कोर्सेज भी होते थे, अ, अभी क्या स्थिति है? अ, क्योंकि मुझे जानकारी शायद अब बंद हो गए हैं, क्या आने वाले दिनों में <laughs> कुछ इस तरह का इस विषय पे भी कुछ होने वाला है?
हम्म। हम्म, पहले बहुत अच्छा अवसर था, जितने भी हमारे एम्प्लॉय सेक्टर थे, इवन आप प्राइवेट सेक्टर में अगर आप जॉब कर रहे हैं या आपका खुद का बिजनेस है तो भी आप इवनिंग जो क्लासेस अवेल कर सकते थे और हमारे पास सीटें फुल रहती थी।
जी। हाँ। हम्म। जी।
लेकिन अब आप देखें दो हज़ार के बाद से throughout India LLB evening classes बंद हो चुकी हैं।
हम्म। जी।
और इसके लिए तो मैं यही कहूँगी कि जो एम्प्लॉई सेक्टर है, एम्प्लॉई जो वर्ग है, उनको कोशिश करनी चाहिए कोर्ट में केस करके, ताकि वो अपना मतलब अपने सपनों को साकार कर सकें इवनिंग क्लास करके।
हाँ। हाँ। जी, बिल्कुल। तो ये तो रही आपके महाविद्यालय की वो बातें जिसको लेकर के तमाम विद्यार्थियों में एक तरह का रुझान नजर आता है। पूरे वर्ष भर यानी पूरे कोर्स के दौरान विद्यार्थी सिर्फ किताबों के प्रति ना रहे और तरह की जो एक्टिविटीज होती हैं उसके बारे में बताएं, क्या कुछ होता रहता है?
हम्म, हम पूरी कोशिश करते हैं सी आर लॉ कॉलेज की तरफ से कि हमारे B L L B, L L B और एल एल एम के बच्चों के लिए हम ट्रेडिशनल अपना जो थ्योरी क्लासेस हैं उनके साथ साथ उनको प्रैक्टिकल एक्सपोजर भी दें।
हम्म।
तो हम टाइम टू टाइम जो है कोर्ट विजिट है, आप देखिए इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेज हैं, सेमिनार्स हैं, हमारे बच्चे अटेंड करते हैं और कुछ एक बच्चे हमारे मूट कोर्ट में भी अच्छा परफॉर्म किया है।
जी।
और आगे भी हमारी कोशिश यही रहेगी। अब कोरोना काल की वजह से पिछले दो सालों से ये प्रक्रिया नहीं चल पा रही क्योंकि ऑनलाइन वगैरह चल रहा है।
हाँ। हम्म।
तो आने वाले टाइम में हमारी पूरी कोशिश है कि जैसे ही बच्चे का एडमिशन हो, अकेडमिकली हम मंथ वाइज शेड्यूल बनाते हैं कि इस महीने में बच्चे को ये करना है, जिससे बच्चे को पता चले कि हमें को थ्योरी के साथ साथ आपका प्रैक्टिकल एक्सपोजर भी होना चाहिए।
जी। हम्म। काफ़ी बड़ा मैदान भी है आपके पास, यहाँ खेल वगैरह भी होते हैं क्या?
खेलों पे तो सर बच्चों का अभी इतना ध्यान नहीं है क्योंकि हमारे बच्चे ज़्यादा पढ़ाई पर ही हैं, इसलिए खेलों पर तो नहीं है।
हाँ। जी। हम्म। लाइब्रेरी वगैरह की क्या व्यवस्था है, किस तरह की, वो भी हम जानना चाहेंगे।
लाइब्रेरी में सर हमारे पास टेक्स्ट बुक है, हमारे पास रेफरेंस सेक्शन है, जर्नल सेक्शंस हैं, साथ के साथ हमारे पास ऑनलाइन जो लॉ का डाटाबेस है वो भी हमने परचेज़ किया हुआ है बच्चों की फैसिलिटीज़ के लिए, ताकि बच्चा उस पर अपना अगर उसको डिसीजन की डेट याद है, उसको जजेस के नाम याद है, उसको किसी भी अगर एक क्लाइंट का भी अगर उसको प्लेंटिफ का भी अगर नाम याद है तो वो जैसे उसके ऊपर टाइप करता है और सर्च करेगा उसके पास सारी की सारी जजमेंट आ जाएगी।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
तो वो उसका जो कोर एरिया इंटरेस्ट है वो उसको कुछ ही चंद सेकंडों के अंदर उसके पास आ जाएगा और वो अपनी जजमेंट को पढ़ सकता है।
बिल्कुल। डॉक्टर पूनम चहल जो है इस महाविद्यालय में लंबे समय से पढ़ा रही हैं और पढ़ाई के साथ साथ बच्चों को शिक्षित करने के साथ साथ आप जो है प्रिंसिपल के पद तक पहुंची, ये जो सफ़र है इसे किस तरह से देखते हैं?
अच्छा सफ़र रहा है सर, मतलब मैंने कभी सोचा नहीं था कि मतलब मैं as an assistant professor join होगा और मुझे प्रिंसिपल का जो पद जो है दिया जाएगा।
जी। हम्म।
एक जिम्मेवारी है जिसको मैं निभा रही हूँ और साथ के साथ अपनी टीचिंग को भी बरकरार रख रही हूँ।
जी। हाँ, तो अ, क्या कुछ पढ़ाती हैं आप बच्चों को, किस विषय अ, को लेकर के ज़्यादा रहता है आप?
सर मेरा वुमेन एंड लॉ है, दूसरा कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, ये दो सब्जेक्ट है, ये मैं पढ़ाती हूँ।
हम्म। जी, तो अ, इतनी बड़ी जिम्मेदारी संभालने के साथ साथ समय निकाल लेती हैं आपकी?
हाँ, बिल्कुल।
जी।
निकल जाता है समय। आपके पास इच्छा शक्ति होनी चाहिए किसी भी काम को करने की।
हाँ।
टीचिंग के समय टीचिंग हो जाएगा और एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क के दौरान एडमिनिस्ट्रेशन हम संभाल लेते हैं।
बिल्कुल। प्रिंसिपल के पद पर आसीन होने के बाद अ, कोई विजन आपका है, कोई लक्ष्य, कुछ सोचती हैं, कुछ सपनों में, कुछ ख्वाबों में इस महाविद्यालय को आगे ले जाने के?
हाँ जी। सर, मेरी यही कोशिश है कि Hisar का तो नंबर वन कॉलेज है हमारा यहाँ।
जी।
मैं चाहती हूँ कि हरियाणा का भी नंबर वन कॉलेज बने और इसी दिशा में हम दिन प्रतिदिन प्रयास कर रहे हैं।
जी। अ, तमाम जो दर्शकों को और तमाम जो हमारे अ, जो विद्यार्थी भी आपको देख रहे हैं, क्या कुछ अपील करना चाहेंगे The Nation Times के माध्यम से, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
मैं यही कहना चाहती हूँ the nation TV channel के माध्यम से कि बच्चे आज के दौर में कोरोना टाइम में ऑनलाइन हम मोड में ज़्यादा स्विच किया है, लेकिन ऑनलाइन मोड के अपने अपने डीमेरिट्स भी हैं।
हम्म।
बच्चों की आंखों के ऊपर बहुत असर पड़ रहा है। मैं बच्चों से यही कहूँगी कि जितना समय आपको मतलब अपनी पढ़ाई को देना है उस पर पूरा फोकस करें, क्योंकि ये दो साल आपके पूरी तरीके से मैं नहीं समझती कि बच्चों ने 25 परसेंट भी नॉलेज गेन किया है in comparison to offline mode.
जी। हम्म। जी, बिल्कुल।
तो बच्चों को ये नहीं समझना चाहिए कि कोरोना टाइम है, ऑनलाइन पेपर चल रहे हैं, ये आपके ही जीवन के साथ एक तरीके का जो है क्या कहेंगे उसे,
हम्म। हम्म। जी, एक खिलवाड़ हो रहा है इसमें। हाँ, बिल्कुल।
खिलवाड़ हो रहा है। मुझे लगता है कि बच्चों को इसके प्रति सीरियस रहना चाहिए।
हम्म।
यूनिवर्सिटीज़ ने, कॉलेजेस ने अपने सिलेबस को कट डाउन कर दिया है, लेकिन आप देखेंगे कि आने वाले टाइम में जब कंपटीशन होगा तो वहाँ पर सिलेबस कट नहीं होगा।
जी। हम्म। बिल्कुल।
तो आपको मैं, मेरी यही अपील है कि बच्चे अपनी पढ़ाई डेली बेसिस पे कहें। मैं ये नहीं कह रही कि सारा समय आपको स्क्रीन पे रहना है, आप दिन में दो या तीन घंटे अपने लिए ज़रूर निकालें, पढ़ाई करें, योगा करें, क्योंकि बच्चा ऑनलाइन मोड में स्विच बिल्कुल स्क्रीन पे हो गया, उसको अपना मतलब अपना फिजिकली भी अपना ध्यान रखना चाहिए, गेम्स वगैरह करें और यही सारी योगा करें।
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल। जी, बहुत शुक्रिया।
Thank you sir, thank you.
तो डॉक्टर पूनम चहल, इनसे हम लोग बातचीत कर रहे थे। इन्होंने आखिर में बहुत ही खूबसूरत बातें की हैं कि जब ये ऑनलाइन का जो प्रोसेस जब से शुरू हुआ है तो बच्चे जो है वो ऑनलाइन के बहाने कहीं ना कहीं अ, अ, स्क्रीन पर ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, आंखों पे उसका असर है। तो आपको अभी जो है लापरवाह होने की ज़रूरत नहीं है और यदि आप लॉ के क्षेत्र में, कानून के क्षेत्र में पढ़ाई करना चाहते हैं तो Chhaju Ram Law College जो है ये अपना एक नाम है इसका, और यहाँ से जो है तमाम विद्यार्थी जो निकले हैं वो अलग-अलग क्षेत्रों में आज भी अपनी सेवाएं दे रहे हैं। तो आपकी यदि कोई क्वेरी है, आपके कोई सवालात हैं, यदि आप सोचते हैं कि आ, कुछ आपके जहन में इस महाविद्यालय को लेकर के कोई बातें होती हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर जा कर के हमें अपनी प्रतिक्रियाएं दे सकते हैं। मैडम जो है उनका जवाब देंगे, हम भी जो है जितना हो सकेगा दोबारा मुलाकात करेंगे मैम से। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम दोस्तों का हमसे जुड़ने के लिए।